सचिन और सीमा को जेल भिजवा दिया।
हिंदू
किसी पाकिस्तानी ने बोला बच्चों को छोड़ के आई है, किसी पाकिस्तानी ने बोला तेरा बिना तलाक किए कैसे तल निकाह करवा दूं।
लेकिन
अब वो पाकिस्तान में लाश जाएगी। कहाँ की हैदर? हैदर तो चार साल पहले खत्म हो गई। तो शौहर ये नहीं कह पाया दावे के साथ। कौन कहता है मेरी बीबी को आईएसआई है? यहां पर प्यार करने वाले को जेल भेज दिया गया। पुलिस का डीआईजी, कितने बड़े लेवल के अधिकारी, डीआईजी ने प्रेस ब्रीफिंग की, इंटरनेशनल मीडिया, बीबीसी सब रिपोर्टिंग कर रहे हैं उस प्रेस ब्रीफिंग की, और उन्होंने सारी दास्तां बता दी।
प्रीत
अंजू अब क्या इस्लाम धर्म करने के बाद मूर्ति पूजा करेगी क्या? क्या एयरपोर्ट पर उसका पति छोड़ने गया था उसे कि जाओ बेगम साहिबा इश्क लड़ाई आओ नसरुल्लाह जी के साथ जाके। मतलब यहां से तो बता के गई जयपुर, और वहां से कह दिया मैं पाकिस्तान पहुंच गई, और फिर बता दिया जब मीडिया में चल गया तब बता दिया। अच्छा, जब अंजू के लिए बोलो फातिमा वाइफ ऑफ नसरुल्लाह, फिर वो बन जाएगी काफिर। पाकिस्तान बहुत बुरा देश है, लेकिन पाकिस्तान गरीब देश है, कंगाल देश है, भुखमरा देश है पाकिस्तान। पाकिस्तानी की दरियादिली देखिए, सिर्फ जैसे सीमा का यहाँ प्रकरण चला तुरंत वीजा दे दिया, जैसे सीमा का प्रकरण चला तुरंत टिकट ठोके पाकिस्तान अंजू पहुंच गई। ना धर्म का हो नाता, ना जन्म का हो बंधन।
तो फिर क्यों? नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका HCN News में। मैं हूं आपके साथ नीतीश पाठक। एक तरफ पाकिस्तान से हिंदुस्तान आई seema haider का मामला जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है, वहीं दूसरी तरफ हिंदुस्तान से दो बच्चों को छोड़कर अंजू नाम की महिला पाकिस्तान चली गई है और ऐसी खबरें निकलकर सामने आ रही है कि पाकिस्तान जाकर अंजू ने निकाह कर लिया है। वहां पर नसरुल्लाह नाम के युवक से मोहब्बत में अंजू हिंदुस्तान से पाकिस्तान चली गई। अब इस मुद्दे को समझने के लिए हमारे साथ seema haider के वकील।
seema haider नहीं, सीमा सचिन मीना, सीमा मीना वाइफ ऑफ सचिन मीना, सबसे पहले ये बात है।
लेकिन जब सर नागरिकता मिल जाएगी तब ना ये मामला आएगा।
हैदर कहाँ रह गई? कहाँ की हैदर? हैदर तो चार साल पहले खत्म हो गई, तो सीमा बोलो खाली, केवल सीमा बोलो।
हम्म, हम्म।
तो सीमा मीना जब संस्कृति रिवाज के साथ शादी कर ली तो सीमा वाइफ ऑफ सचिन मीना हो गई, ये हो गया, ये बोलो।
तो मतलब सी-, सीमा मीना के वकील हैं डॉक्टर AP Singh.
सीना, सीमा मीना का वकील हूं, करेक्ट, शाबाश।
हाँ, सीमा मीना के वकील हैं, ठीक है, मैं मान लिया सीमा मीना के आप वकील हैं, लेकिन तमाम तरीके से अभी बात seema haider हैदर ही लोग बोल रहे हैं।
लोगों का क्या है, लोग तो कुछ भी बोलते रहते हैं, लोगों का काम है बोलना।
हाँ, हाँ। लेकिन वकील साहब, एक हिंदुस्तान की महिला,
और अंजू के लिए बोलो फातिमा वाइफ ऑफ नसरुल्लाह, ये बोलो।
लेकिन यहाँ पर दो बच्चों को छोड़कर गई है, आ, उसके पति अरविंद यहाँ पर हैं।
छोड़ के गई है, यही तो कंपैरिजन है सीमा और अंजू में।
हम्म, हम्म,
सीमा चार साल पहले तलाकशुदा है, सीमा पाकिस्तान में रहते हुए हिंदू धर्म ग्रहण कर चुकी है, सीमा पाकिस्तान में रहते हुए दो करवा चौथ के व्रत कर चुकी है, सीमा के माता-पिता का देहांत हो चुका है, सीमा अपने बच्चों को लेकर आई है, सीमा अपना मकान बेच के आई है, सीमा भारत में नेपाल के रास्ते आई है, सीमा भारत माता की जय बोलती है, सीमा वंदे मातरम बोलती है।
हम्म,
अंजू अपने पिता के माता के जीवित यहाँ से गई हैं। अंजू अपने शादीशुदा पति को छोड़कर जयपुर कह के पाकि-, पाकिस्तान पहुंच गई, कह के गई जयपुर। अंजू, अंजू पाकिस्तान अपने दो बच्चों को छोड़कर बिना बताए चली गई। और देखिए दरिया दिली पाकिस्तान की, पाकिस्तान की दरिया दिली। पाकिस्तान बहुत बुरा देश है, लेकिन पाकिस्तान गरीब देश है, कंगाल देश है, भुखमरा देश है पाकिस्तान। पाकिस्तानी की दरिया दिली देखिए, सिर्फ जैसे सीमा का यहाँ प्रकरण चला तुरंत वीजा दे दिया, जैसे सीमा का प्रकरण चला तुरंत टिकट ठोके पाकिस्तान अंजू पहुंच गई। दो दिन में ही अंजू को हनीमून मन गया, सुहाग रात मन गई, वलीमे की दावत हो गई, वो नसरुल्लाह की बेगम बन गई, शरीक हयात बन गई। पाकिस्तान के लोगों ने इतना उसे प्यार दिया, सम्मान दिया, उन्होंने उसे पक्का भारतीय माना और पक्के भारतीय को उन्होंने इस्लाम ग्रहण करा के निकाह करे करके उसको शादी करा दी। डीआईजी कितने बड़े लेवल के अधिकारी, डीआईजी ने प्रेस ब्रीफिंग की, इंटरनेशनल मीडिया, बीबीसी सब रिपोर्टिंग कर रहे हैं उस प्रेस ब्रीफिंग की, और उन्होंने सारी दास्तां बता दी कि अंजू अब फातिमा हो चुकी हैं, वाइफ ऑफ नसरुल्लाह हो चुकी हैं, इस्लाम धर्म उन्होंने ग्रहण कर लिया है, निकाह उनका हो चुका है, मैरिज रजिस्ट्रेशन हो गया है, सारे गवाह, प्रेजेंस, मौलवी, मौलाना सबकी उपस्थिति में धार्मिक रीति रिवाज से हो गया है। एक तरफ ये देश, एक तरफ ये कल्चर, एक तरफ हमारी सभ्यता, वसुधैव कुटुंबकम, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया।
एक तरफ सीमा पाकिस्तान से आई अपने चार बच्चों को लेके, उसे एक महीने से कोई आज पत्नी मानने पे स्वीकार नहीं। आप जैसे वरिष्ठ पत्रकार, आप जैसे ग्राउंड जीरो रिपोर्टिंग करने वाले, आप जैसे क्राइम के बड़े तगड़े रिपोर्टर अभी उसे seema haider बोलते हो। एक बात, अभी भी एटीएस की जांच चल रही है, आईएसआई जासूस बोल देते हो।
वकील साहब, वकील साहब, अंजू, अंजू वैलिड पासपोर्ट लेकर पाकिस्तान गई थी और seema haider विदाउट वीजा, मतलब कि इलीगल तरीके से हिंदुस्तान आई थी, तो सवाल खड़ा होगा।
अंजू, अं, सवाल खड़े करो।
हाँ।
सीमा एक साल से वीजा अप्लाई कर रही है, भारत ने उसे वीजा नहीं दिया। प्यार कितना इंतजार करेगा साहब, एक साल दो साल। मेरी प्रीति अमर कर दो, बन जाओ मीत मेरी, मेरी प्रीति अमर कर दो। वहां कहाँ धर्म, ना धर्म का हो नाता, ना जन्म का हो बंधन, ना
तो फिर क्यों सीमा हिंदू बनी, तो फिर अंजू क्यों मुसलमान बनी, जब धर्म, धर्म का नहीं होना था?
उन्होंने बनाया, उन्होंने बनाया, जो बनाया उन्होंने, जैसा बनाया उन्होंने, जैसा उसने बनी वैसी बनी।
हम्म।
वो तो आज भी कह रही है मेरा कोई निकाह नहीं हुआ, निकाहनामा है यार।
अंजू तो मना कर रही है, हाँ मना कर रही है, वो तो बोल रही घूमने आए हैं, वो घूमने आई है।
अंजू मना कर रही है, निकाहनामा आपके चैनल पे है, निकाहनामा आपके स्टूडियो में है, निकाहनामा तो आपके स्टूडियो में है।
Nasrullah भी बोल रहा है हम घूमने, घूमने के लिए बुलाए हुए हैं।
अरे बाबा, बाबा निकाहनामा तो आपके स्टूडियो में रखा है ना, प्रिंट आउट निकल के।
वो सोशल मीडिया पर चल रहा है सर।
हाँ, आपके सोशल मीडिया मतलब आपके स्टूडियो पे है, आप तो वैलिड रिपोर्टिंग करते हैं, आया हुआ है, उपलब्ध है सभी, उस पर प्रोग्राम हो चुके, हमारे पास भी भेज चुके हैं लोग, तो वो है, उन्होंने तो कर लिया। जहां जैसी इसकी इच्छा अब यहां हो गई। अब भारत गाता है, है प्रीति जहां की रीत वहां, हम गीत वहां के गाते हैं, भारत के रहने वाले हैं, भारत की कथा सुनाते हैं। यहाँ प्रीति को स्पाई कहा जा रहा है, जासूस कहा जा रहा है, यहाँ प्यार, प्यार करने वाले को जेल भेज दिया गया, पुलिस कस्टडी में।
प्रीत, प्रीत को नहीं कहा जा रहा है वकील साहब कि नागरिक होने की वजह से, अवैध तरीके से आने की वजह से एक संदेह सवाल खड़ा किया जा रहा है।
हाँ, सिद्ध हुई क्या? उन्होंने, उन्होंने, उन्होंने भारत के नागरिक पर क्यों संदेह नहीं खड़ा किया? उन्होंने भारत की नागरिक को क्यों नहीं अपने दुश्मन देश का नागरिक माना? उन्होंने भारत के नागरिक को क्यों नहीं बोला कि तू, क्योंकि उन्होंने दो बच्चों को छोड़ के आई। किसी पाकिस्तानी ने बोला तू दो बच्चों को छोड़ के आई है? किसी पाकिस्तानी ने बोला तेरा बिना तलाक किए कैसे तल निकाह करवा दूं? कोई मौलाना बोले कि बिना निकाह किए तलाक हुए?
लेकिन वकील साहब, पा-, पाकिस्तान, पाकिस्तान हमेशा से नापाक हरकत करता रहा है हिंदुस्तान के साथ, और हिंदुस्तान के नागरिक सभ्य होते हैं, पूरी दुनिया जानती है।
सभ्य होते हैं, सभ्य का सिल्ला क्या दिया, अच्छा सिल्ला दिया तूने मेरे प्यार का।
हम्म। पूरा पूरा गांव स्वागत कर रहा है,
सचिन, सचिन और सीमा को जेल भिजवा दिया।
हिंदुस्तान, हिंदुस्तानी बहू कहा जा रहा है seema haider को।
तो अच्छी बात है, स्वागत तो हमारा भी खूब हुआ, बहुत बढ़िया। आप तो थे वहाँ, आपने तो ग्राउंड जीरो पर रिपोर्टिंग की।
हाँ हुआ तो हाँ हाँ
मुझे दस बजे पहुंचना था, लोग बारह बजे तक, मैं बारह बजे पहुंचा, बारह बजे तो कितनी मालाएं, गुलदस्ते, मिठाई लेके खड़े थे रोड पर, तीन तीन पीढ़ियों के लोग खड़े थे, स्वागत किया, तभी तो मैं पहुंचा। जो स्वागत का कर्ज उन्होंने हम पे लादा है वो वकालत के फर्ज के द्वारा पूरा कर देंगे।
तो फिर क्यों आप मान लीजिए एक तरफ seema haider का बात बता रहे हैं कि seema haider के साथ भारत में ग-, ग-, गलत हुआ और अंजू के साथ पाकिस्तान में सही हुआ, फिर आप अलग-अलग तरीके से क्यों देख रहे हैं?
अरे मुझे दो, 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 दो दिन में उन्होंने सारा किस्सा निपटा दिया। यहाँ एक महीना हो गया, अभी भी, अभी वो बंदिश है, अभी बंद है, कहीं जाएगी नहीं, कहीं आएगी नहीं। उसकी याचिका राष्ट्रपति क्या लगी है, उन्होंने दो दिन में कोर्ट में करके सारा कुछ कर दिया। ये बुलंदशहर कोर्ट में मुलजिम बन गई गई।
लेकिन अंजू तो, अंजू कह रही कि हम हिंदुस्तान वापस आ जाएंगे, जब वीजा मेरा खत्म हो जाएगा हम हिंदुस्तान वापस आ जाएंगे। अंजू वहां पर जाकर अपने पति को कॉल करके बताया।
अब यहाँ मतलब यहां से तो बता के गई जयपुर, और वहां से कह दिया मैं पाकिस्तान पहुंच गई, और फिर बता दिया, जब मीडिया में चल गया तब बता दिया।
हाँ,
अच्छा, जब जब चैनल पे चलने लगा तब बता दिया। बताने वाली तो अपने बच्चों से भी कह के जाती, माँ बाप से भी कह के जाती। क्या एयरपोर्ट पर उसका पति छोड़ने गया था उसे कि जाओ बेगम साहिबा इश्क लड़ाई आओ नसरुल्लाह जी के साथ जाके।
तब तो दोनों ने गलत किया ना सर। वही पाकिस्तान का कहना है, पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय का, कि seema haider के राष्ट्रीयता पर अभी जांच चल रहा है, उनका कंफर्मेशन नहीं है seema haider को लेकर, पाक के विदेश मंत्रालय का कहना है।
अंजू का, अच्छा सीमा का, मतलब सीमा पाकिस्तान की नागरिक है नहीं, मतलब उन्हें यह भी है कि सीमा पाकिस्तान की नागरिक है भी या नहीं।
नहीं नहीं, सीमा का, पाक, पाक, पाकिस्तान, हाँ हाँ, उसकी जांच चल रही है।
अच्छा सीमा भारत की नागरिक है, अरे वाह, तुम्हारे मुंह में तो मिठाई घी शक्कर, फिर तो हमारा काम ही हो गया, फिर तो भारत की नागरिकता मिल जाएगी।
नहीं, अभी तो जांच चल रही है, आप भारत, भारत की बात ही नहीं।
वो मना कर देंगे तो, तो भारत की नागरिकता है, इसका मतलब भारत ही की है वो, फिर तो सिद्ध हो जाएगा। और क्या, ये अंजू अब क्या इस्लाम धर्म करने के बाद मूर्ति पूजा करेगी क्या? गलत है, धोखा है धर्म के साथ। अगर इस्लाम धर्म किया है, आपने कबूल किया है, तो आपको उस पर चलना चाहिए, उसके नियमों का पालन करना चाहिए।
तो शादी और निकाह को भी मना कर रही है, मना कर रही है।
अब मूर्ति पूजा, अरे मना तो मना, कुछ भी करते रहो, निकाह नामा है, मना करते रहो। और ऐसे वो सीमा का वो तलाक दे चुका, म-, अ, मन-, मना कर रहा है तो आप कह रहे हो ठीक है। अब ये भी निकाहनामा है सामने और आप कह रहे मना कर। अंजू ने शाम को जो आरती होती घरों में, जैसे आरती उठाई और मूर्ति पूजा की और बुत की पूजा की, वैसे इस्लाम धर्म का सवाल खड़ा हो गया। इस्लाम धर्म बहुत पाक पवित्र है और साफ कहता है उसमें मूर्ति पूजा गुनाह है, मना है, फिर वो बन जाएगी काफिर।
हाँ, काफिर बन जाएगी। ये शरीयत है, कठोर नियम है। इसीलिए तो धर्म, दीन दीन धर्म नहीं छोड़ना चाहिए अपना। दीन धर्म अपना छोड़ने से पहले सौ बार सोचना चाहिए, क्या करूं, क्या ना करूं, क्या ना करूं, क्या ना करूं। यही तो इंसान की इंसानियत होती है।
सीमा ने भी दिन धर्म छोड़ दिया।
उसने कब छोड़ा? जब पति छोड़ चुका। अब वो दोबारा नहीं जा रही, अब वो पाकिस्तान में लाश जाएगी, अब वो दोबारा नमाज नहीं पढ़ेगी, अब वो दोबारा मक्का मदीना नहीं जाएगी, अब वो दोबारा पंच वक्ती नमाज नहीं करेगी, अब वो ईद नहीं मनाएगी, वो होली मना रही है, वो करवा चौथ कर रही है, वो दिवाली मना रही है।